मेरे खिलाफ दावरा में जिन लोगों ने जमगट किया जो राजनेतिक करन कर रहे थे जिसमें बीजेपी भी शामल हो गई जो कर रहे थे स्टेज पर कौन आया किसके भाशन करा इसारा जमाना देख रहा था वो एक भी कॉंग्रेस की सरकार बचाने में 2020-2020 में उनकी योगदान नहीं थी वो मुझे नहीं लड़का रहेंगे मुख्यमंत्री जी की सरकार कॉंग्रेस की सरकार के प्रती और कॉंग्रेस के आलकमान के प्रती अगर कोई वफादारी से खड़ा रहा है तो हम खड़े रहें कि एक विधायक के मुख्यमंत्री से क्या वार्तलाब होती है कि वो कोई सार्जनिक मंच पे नहीं बताई जाती कि लेकिन जब उतनी अखबार में छीटा किशी कर रहे हैं तो इतना बता देती हूं कि मुख्यमंत्री जी को मैंने बता दिया कि जो मुझे बताना था कि किस तरीके से इस सभा का राजनेतिक करण हुआ है यह जमावड़ा के सुद्धेश्य से किया गया है रंजीत सिंग जी 32 साल कॉंग्रिस में रहे तो मदेर्णा साब का फोटो नहीं लगा था वाँ पर उस सभा में परिश्रा मदेर्णा का फोटो त जब आमदेर्णा के खिलाफ गेरा गालने में बैठे थे जो कॉंग्रिस की बीग यह एंगे है वो तो चप्पे चप्पे में आपर पता है आठ में अमें आराने में थी तेरा में खिलाफ थी अठारा में खिलाफ थी साथ बैठकर क्या ढोंग करना एक तागा नहीं बंती जब जहां वक्त आएगा वो तो जिनके साथ हैं वो ही रहेंगे जो पहुंच गए थे समर्थन देने फिर पुलिस ने रोक दिया कि ऐसा नहीं होता है कि आप बिन बुलाए चले जो और जहां तक सबा की सवाल है 2017 के अंदर एक AICC की Observer बावडी में आ रहे थे वहां पर इस तरीके की शब्दावली मेरी मम्मी लीला जी मदेना और मेरे लिए वहां कही गई उसके बात तो हमने कह दिया हम इनके साथ कभी जिन्दगी में स्टेज शेर नहीं करने वाले MP का टिकेट मिला तो मैंने मुख्यमंतरी जी को सपश्ट कह दिया और मैंने उपर दिली तक कह दिया जी आप सूबे के मुख्यमंतरी हैं आप सबा ले लीजिए लेकिन मैं इनके साथ कोई सबा नहीं लूँगी क्योंकि मैं स्वाबिमान से समझाओता नहीं करती मेरी कोई मजबूरी नहीं है कि भरी मंच पे मैं और मेरी माता जी किस परिवार से आते हैं दो महिलाएं सार्जनिक रूवम से अब भदर गालियां सुनें तो ऐसी कोई हमने गुलामी इनकी नहीं करी ये बद्री राम जी के मैं स्टेज शेयर नहीं करूंगी और उसिया में मैं उनके साथ स्टेज नहीं शेयर करूंगी मुख्यमंत्री दी जानते मेरे संकल्प को